अस्सलाम वालेकुम। वो तमाम बच्चे जो Wren and Martin के किताब को पढ़ना चाहते हैं, मैं यूट्यूब पर डिटेल्स के साथ अपलोड करने जा रहा हूँ पूरे वीडियोस पार्ट्स ऑफ स्पीच के। आज का टॉपिक है नाउन। टॉपिक पढ़ने से पहले आप सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को और दोस्तों के साथ शेयर करें। आइए, नाउन क्या है? वैसे नाउन तो डेफिनेशन बहुत ही आसान है, noun is a name of anything, place and person, लेकिन हमने यहाँ तक नहीं पढ़ना है, हमने आइडेंटिफिकेशन भी देखनी है कि नाउन को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है और नाउन का इस्तेमाल यानी कि इनकी इम्प्लीमेंटेशन कहाँ कहाँ इस्तेमाल की जाती है। सबसे पहले हम काइंड्स पढ़ के आपको बताते हैं कि word number one proper noun. अच्छा जी, प्रॉपर क्या होता है? जो एक शख्स के ऊपर इस्तेमाल हो या इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस हो। जैसे वर्ड है बाबर, एक बाबर जो है एक पर्टिकुलर नाम है। और एक और भी याद रखिएगा, जब भी आप प्रॉपर नाउन इस्तेमाल करें सेंटेंस में तो आप उनका इस्तेमाल कैपिटल लेटर से स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे बाबर है और समिया है और कराची है, एक कराची इंडिविजुअल सिटी है, वो पूरी दुनिया के अंदर बाकी नहीं मिलेगा आपको, तो ये प्रॉपर है। कॉमन क्या होता है? जैसे किंग है, गर्ल है और सिटी है। सिटी जो है वर्ड कॉमन है, वो हर वह शहर के लिए इस्तेमाल किया जा जा सकता है। Hyderabad city, Karachi city, Quetta city, ये भी सिटीज हैं, यानी हर शहर के लिए इस्तेमाल किया जाए तो वो क्या होता है? कॉमन। उसके बाद गर्ल, गर्ल तो कोई भी हो सकती है ना, समिया तो प्रॉपर हो गई, लेकिन गर्ल जो है हर लड़की के ऊपर हम कह सकते हैं she is a girl. King, king भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सऊदी अरबिया किंग, दुबई के किंग और बाकी मिडल ईस्ट के जो किंग हैं उनके भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये हो गया कॉमन, जो कि हर नाम पे हो सकता है, और ये हमेशा जो है कोशिश करके स्मॉल लेटर के इस्तेमाल करें। कलेक्टिव, अच्छा कलेक्टिव क्या होता है? वो ग्रुप होता है पीपल का या चीजों का जिसके लिए हम सिर्फ एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं। जैसे वर्ड है क्राउड, ये कलेक्टिव नाउन है। क्राउड क्या होता है? ग्रुप ऑफ पीपल। हम ये नहीं कहते क्राउड्स, नहीं नहीं कहते, हम कहते हैं क्राउड। पुलिस, पुलिस के अंदर कोई एक शख्स नहीं होता, हम कहते हैं ना पुलिस की गाड़ी आ रही है तो पुलिस के अमलदार होते हैं, यानी एम्प्लॉइज होते हैं, एक तो नहीं होता, बहुत सारे होते हैं, तो पुलिस। आर्मी ऑफ पाकिस्तान, तो आर्मी एक कलेक्टिव नाउन है, यानी आर्मी में कोई एक शख्स नहीं होता, बहुत सारे होते हैं, इसलिए हम इनका वर्ड कलेक्टिव कहते हैं, कलेक्टिव। उसके बाद यहां पे है एब्स्ट्रैक्ट। अच्छा जी, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? वो नाउन जो हमें दिखाई नहीं देता, वो नाउन जिसको हम टच नहीं कर सकते, जिसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती। फॉर एग्जांपल इसके तीन टाइप होते हैं, क्वालिटी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और एक्शन एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और state abstract noun. Example quality में विजडम, देखें विजडम एक क्या है आपकी क्वालिटी है, विजडम नाउन है। वैसे जैसे कहते हैं ना विजडम इस बंदे में नहीं है, यानी कि इसमें अकल नहीं है। और ब्रेवरी बहादुरी, अच्छा जी ये एडजेक्टिव से बनते हैं, नाउन जो होते हैं क्वालिटी वाले एडजेक्टिव से बनते हैं, जैसे wise wisdom, brave bravery, kind kindness, तो ये नाउन है जो क्वालिटी दिखाते हैं। और एक्शन नाउन क्या होते हैं, लाफ्टर, हंसी आती है, हम कहते हैं ना आपका लाफ्टर अच्छा नहीं है, यानी नाउन की बात कर रहे हैं, आपके लाफ्टर की बात कर रहे हैं। और मूवमेंट यानी कि हरकत जिसको कहते हैं मूवमेंट नाउन है। स्टेट चाइल्डहुड बचपना, ये भी क्या है, स्टेट है। और पॉवर्टी गुर्बत, ये भी आपका क्या है, स्टेट बताता है, वजूद बताता है। और उसके बाद लास्ट वन मटीरियल नाउन। अच्छा जी मटीरियल क्या होता है, ये फिजिकल फॉर्म होता है, यानी कि जिसको हम टच भी कर सकते हैं, देख सकते हैं, और इसको हम डिवाइड भी कर सकते हैं। इनके दो होते हैं, एक काउंटेबल और दूसरा होता है अनकाउंटेबल। फॉर एग्जांपल काउंटेबल जैसे टेबल है, टेबल को आप काउंट कर सकते हैं तीन चार पांच छह सात, और पेन बुक और इस तरह के सारे क्या हैं, काउंटेबल है। और इन।